नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राहुल ठाकुर। इस वक्त की दो बड़ी खबरें आपके सामने, जो बड़ी खबरें हैं उनको लेकर हाजिर हुआ हूं। पहला तो ये कि किस तरीके से हिमाचल के मंडी से bjp की सांसद, जो आप अच्छे से जानते होंगे मैडम kangana ranaut, जो किसी पहचान की मोहताज नहीं है, लगातार अपने उलझुल बयानबाजी की वजह से सुर्खियों में रहती हैं, खासतौर से गांधी परिवार को टारगेट करने के लिए। वहीं दूसरी खबर है, एक और बड़ी खबर कि rahul gandhi ने 10 दिन पहले जो आशंका जताई थी, जिसको लेकर उन्होंने एक बड़ी आशंका जताई थी कि ऐसा कुछ हो सकता है आने वाले दिनों में, कुछ सूत्रों से उन्हें जानकारी मिली है, कुछ वैसा ही होने जा रहा है। आपको पता होगा किस तरीके से हिंडनबर्ग की दूसरी रिपोर्ट यानी नए दावे, नए खुलासे के बाद देश की सियासत में भूचाल आया हुआ है। लगातार विपक्ष के निशाने पर है मोदी सरकार। प्रधानमंत्री मोदी के इस्तीफे की मांग की जा रही है। सेबी प्रमुख को लेकर सवाल खड़े हो रहे हैं। अडानी और सेबी प्रमुख के गठजोड़ को लेकर सवाल खड़े हो रहे हैं। फाइनेंस मिनिस्टर, मिनिस्टर निर्मला सीतारमन से जवाब मांगा जा रहा है, सेबी प्रमुख से जवाब मांगा जा रहा है। इस बीच kangana ranaut ने एक ऐसा बयान दे दिया है जिसके बाद आप भी यही कहेंगे कि कैसे मैडम ये स्मृति ईरानी बनने की चाहत में इतना एड़ी चोटी का जोर लगा रही है कि अपने दिमागी दिवालियापन का लगातार आए दिन जब से वो सांसद बनी है उसके सबूत जनता के सामने पेश कर रही हैं। कुछ ऐसा कहा है क्योंकि उन्होंने rahul gandhi को बताया देश का सबसे खतरनाक, मतलब लोगों में शुमार कर दिया rahul gandhi को, कुछ ऐसा उन्होंने बयानबाजी की है, इसके पीछे की वजह बताऊंगा। इसके अलावा भूलिएगा मत, जो rahul gandhi ने जो भविष्यवाणी की थी, जिस चीज का खतरे का अंदेशा जताया था, वो किस तरीके से वो खतरा यानी कि वो तारीख शायद नजदीक आ चुकी है जो rahul gandhi ने कहा था। कुछ ऐसी मीडिया रिपोर्ट्स के हवाले से खबर मिल रही है। सबसे पहले बात kangana ranaut की, वही मंडी से bjp की सांसद जो कभी कहती हैं rahul gandhi ड्रग्स लेते हैं और ड्रग्स का आरोप लगाती हैं, जांच की मांग करती हैं, कभी उनके भाषण को स्टैंड अप कॉमेडियन करार देती हैं, कभी कहती हैं कि उनकी शादी नहीं हो पाई प्रेमिका से तो इसलिए उनको जबरन राजनीति में धकेला जा रहा है, कभी वो उन्हें जाति को लेकर उनके जो एडिटेड जो फोटोशॉप्ड फोटो हैं उनको लेकर उलझुल बातें कहती हैं, उलझुल बयानबाजी देती हैं, यानी कि फुल एक लंबी चौड़ी लिस्ट है उनके विवादों की, उनके कारनामों की और उनकी इस तरह की हरकतों की। लेकिन सबसे पहले बात rahul gandhi ने जिस तरीके से सेबी और ये जो अडानी गठजोड़ को लेकर जो हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आई उसके बाद जो उन्होंने सवाल पूछे, किस तरीके से एक इंटरनेशनल मैच का हवाला देते हुए उन्होंने सरकार पर सवाल उठाए, आम लोगों को आगाह किया और सिस्टम में किस तरह की कारस्तानियां हैं उसको कुछ उदाहरण के जरिए समझाया था लोगों को, जिस पर मैडम कंगना का, क्योंकि जहां गांधी परिवार का नाम होगा, rahul gandhi का स्पेशल नाम होगा, तो मैडम कंगना तो आएंगी। अब लोग कह रहे हैं कि शायद उन्होंने पीएचडी कर लगी, कर रखी है bjp की यूनिवर्सिटी से कि जहां rahul gandhi का नाम आए वहां तुरंत बिना सोचे समझे चली आती हैं। अब kangana ranaut का जरा ये ट्वीट देखिए जो rahul gandhi के सरकार से सवाल पूछने के बाद आया है। वो कह रही हैं कि rahul gandhi सबसे खतरनाक आदमी हैं। ये ट्वीट कंगना का अंग्रेजी में है जिसका हिंदी अनुवाद मैं आपको बता रहा हूं, जिसमें वो कह रही हैं राहुल सबसे खतरनाक आदमी है, वो कड़वे हैं, जहरीले हैं, विनाशक हैं, इस तरह की शब्दावली, इस तरह की बातें, इस तरह की बयानबाजी लोकसभा के नेता विपक्ष rahul gandhi के लिए मैडम कंगना की तरफ से की जा रही हैं। ऐसे में लोग सवाल भी पूछ रहे हैं कि वो इतने जहरीले, इतने खतरनाक, इतने विनाशक हैं तो संसद में कैसे हैं? इस देश की जनता ने यानी कि रायबरेली और वायनाड दो दो जगह से कैसे जीत गए? इसके अलावा लोग तमाम तरह के सवाल बैठ रहे हैं कि बतौर नेता विपक्ष संवैधानिक पद है, मोदी जी के बगल में बैठते हैं हर बड़े फैसले से पहले, तो मैडम कुछ तो सोच समझ के बोलिए। उन्होंने आगे ये भी लिखा है कि उनका एजेंडा है कि यदि वह प्रधानमंत्री नहीं बन सकते तो इस देश को तबाह करना चाहते हैं, कर सकते हैं। ये कंगना का आरोप है rahul gandhi को लेकर कि अगर वो प्रधानमंत्री नहीं बन सकते तो इस देश को तबाह करना चाहते हैं। इसके अलावा वो आगे लिख रही है कि हमारे शेयर बाजार को टारगेट करने वाली हिंडनबर्ग की रिपोर्ट बेकार साबित हुई, जिसका rahul gandhi ने समर्थन किया था। ये कह रही है rahul gandhi ने हिंडनबर्ग की जो नई रिपोर्ट है उसका समर्थन किया था। या तो इन्होंने फिर rahul gandhi की बात सुनी नहीं, या फिर इन्होंने खुद की जो अपनी ही वित्त मंत्री हैं उनसे भी सवाल नहीं पूछा होगा। अरे मैडम, हिंडनबर्ग की रिपोर्ट के बाद तो सेबी प्रमुख की तरफ से भी आ गई या है वजह इन्वेस्टमेंट को लेकर कि 2015 में क्या इन्वेस्टमेंट किया था, उसके बावजूद अगर आप ऐसे बयान देती हैं, वो भी सिर्फ जबरदस्ती rahul gandhi को टारगेट करने के लिए, तो लोग आपको क्या कहेंगे। लेकिन खैर, rahul gandhi ने जो हिस्सा कहा था, rahul gandhi ने किस तरीके से इंटरनेशनल मैच का उदाहरण देते हुए समझाया था, बल्कि आगाह भी किया था कि निवेश करने से फिलहाल बचें, किस तरीके से स्टॉक मार्केट में एक खेल चल रहा है, इसको समझाने की कोशिश की थी rahul gandhi ने और सरकार से सवाल भी पूछे थे। जरा उनकी ये बात सुनिए।
Imagine you're watching a cricket match, international cricket match between India and Australia. And every single person who's watching the match and those playing the match know that the umpire is compromised. What would happen to the match? What would happen to the fairness of the match? What would happen to the outcomes? How would you feel as somebody who's participating in the match? This is exactly what is happening in the Indian stock market. Over the last few years, larger and larger numbers of people have been investing in India's stock market. They invest their hard-earned, honestly earned savings in the stock market. And it is my duty as leader of the opposition to bring to your notice that there is a significant risk in the Indian stock market because the institution that governs the stock market is compromised. Now I'm going to explain to you exactly how and why it is compromised. A very serious allegation against the Adani Group was illegal share ownership and price manipulation using offshore funds. It has now emerged that SEBI chairwoman Madhabi Buch and her husband had an interest in one of those funds. This is an explosive allegation because it alleges that the umpire herself is compromised. The savings of millions of Indians, hard-earned, honestly earned savings, are at risk. It is therefore imperative that this matter is investigated. Retail investors, honest investors, pensioners have three questions. The first, why has Chairperson Madhabi Buch not resigned? Second, God forbid something were to go wrong and investors were to lose their money. Who is responsible? Is the Prime Minister of India responsible? Is Madhabi Buch responsible? Or is Mr. Adani responsible? And finally, the Supreme Court has been looking at this matter. New allegations have emerged. Very serious, explosive allegations have emerged. Is the Supreme Court going to look at this matter suo moto again? Slowly becoming crystal clear why Prime Minister Modi is against a joint parliamentary committee looking into this matter.
Rahul Gandhi नहीं, एक देश का एक बड़ा तबका लगातार सवाल खड़े कर रहा है। हालांकि bjp कह रही है कि congress के साथ जो हिंडनबर्ग जो रिसर्च जो फर्म है जिसने खुलासा किया है वो मिली हुई है, इसमें सोरस का भी नाम आ गया। तमाम विदेशी साजिशों का bjp की तरफ से बताया जा रहा है कि इसके पीछे विदेशी साजिश है, congress आर्थिक षड्यंत्र रच रही है। ऐसी तमाम बयानबाजी हो रही है सियासत में। या ये कहें कि एक बार फिर से हिंडनबर्ग की इस रिपोर्ट के बाद सियासत में भूचाल आ चुका है, सियासतदानों के बीच जंग छिड़ चुकी है, सियासत में संग्राम बढ़ता ही जा रहा है, युद्ध बढ़ चुका है, जिसका आगाज हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आने के बाद हुआ। लेकिन हम बात कर रहे हैं मैडम कंगना की, जिनके बारे में कहा कि शायद उन्होंने पीएचडी कर रखी है, क्योंकि उनके कुछ बयान जरा आपको सुना देता हूं और भूलिएगा मत, आगे बताऊंगा कि rahul gandhi ने जो 10 दिन पहले जो आशंका जताई थी जिस खतरे की, शायद वो होने वाला। लेकिन पहले कंगना, मैडम कंगना के कुछ बयान। 4 अप्रैल 2024 वो कहती हैं कि प्रेमिका से शादी नहीं हो पाई rahul gandhi की और इसलिए वो राजनीति में जबरदस्ती धकेले गए। राहुल और प्रियंका को राजनीति में सोनिया गांधी उनकी मां ने जबरदस्ती धकेला है। ये बात इन्होंने कही आज तक के जो चैनल है इंटरव्यू के दौरान। कहा कि महत्वाकांक्षी मां के पुत्र rahul gandhi किसी महिला से प्रेम करते हैं, उनकी शादी नहीं हो पा रही है, वो हालात के मारे हुए हैं। ये बातें कंगना ने ऑन रिकॉर्ड 4 अप्रैल 2024 को कही थी। इसके अलावा 1 जुलाई 2024 यानी कि पिछले ही महीने की बात है, तब वो कहती हैं कि राहुल ने जो भाषण दिया वो स्टैंड अप कॉमेडी थी, उन्हें तुरंत थेरेपी लेनी चाहिए। सम, क्योंकि आपको याद होगा rahul gandhi ने संविधान पर भाषण दिया था संसद में, जिसके बाद कंगना ने ट्वीट किया था और कहा था कि राहुल ने गैर जिम्मेदाराना बयान दिया, राहुल नहीं है वो दो हैं, एक अब संविधान के लिए जिएगा और दूसरा दूसरे को उन्होंने मार डाला। इस तरह की बातें जब कंगना ने अपने सोशल मीडिया हैंडल से कहीं लिखी तो उनकी काफ़ी ज़्यादा आलोचना हुई थी। उन्होंने कहा था तमाम कि वो बहुत से मनोवैज्ञानिक इस बात से सहमत होंगे कि परिवार और मां की ओर से आप जो बनना चाहते हैं उसके अलावा कुछ और बनने का दबाव किसी को भी इस तरह की पहचान का संकट दे सकता है। यानी कि वो rahul gandhi की जो मनोविज्ञान यानी मन दिमाग उनको लेकर सवाल खड़े कर रही थी।
इसके अलावा 31 जुलाई 2024, कुछ रोज पहले की ही बात है, जब उन्होंने कहा था, जब आपको याद होगा rahul gandhi ने शिव की बारात को लेकर किस तरीके से जातीय जनगणना को लेकर और जो तमाम योजनाएं हैं अग्निवीर समेत तमाम योजनाओं को लेकर सरकार को घेरा था। शिव की बारात का एग्जाम्पल दिया था कि शिव की बारात में किसी भी धर्म किसी भी जाति के लोग आ जा सकते हैं। जिस जो बात शायद कंगना को इतनी चुभी, इतना उनके दिल को छलनी कर दिया कि वो कहती हैं कि जो हमारी डेमोक्रेसी है उसमें प्रधानमंत्री लोकतांत्रिक तरीके से चुना जाता है, क्या लिंग, उम्र, जाति और वर्ग देखकर पीएम को चुना जाता है, क्वेश्चन मार्क। उन्होंने आगे कहा कि जिस तरह की बातें rahul gandhi करते हैं वो संविधान को ठेस पहुंचाते हैं, संसद में कॉमेडी शो किया गया, उनमें कोई गरिमा नहीं है। कल वो वहां कह रहे थे कि हम शिवजी की बारात हैं और ये चक्रव्यूह है। मुझे तो लगता है कि उनका टेस्ट होना चाहिए, किस चीज़ का, ड्रग्स का और शराब का। ये बातें उन्होंने मीडिया से कहीं जब उनसे rahul gandhi को लेकर सवाल किया गया कि ड्रग्स पीते हैं, ड्रग्स लेते हैं, शराब पीते हैं, जब जिसके बाद उनके तमाम वीडियोस, उनके तमाम पिछले इंटरव्यूज भी सामने आए थे, जमकर किरकिरी हुई थी। हर बार किरकिरी हो, किरकिरी होती है क्योंकि बिना सोचे समझे शायद कुछ भी बोलना, पढ़ना, लिख देना शायद उनकी आदत में शुमार हो चुका है। इसीलिए लोग के सामने एक और जो बात है उनकी 2 अगस्त 2024 यानी इसी महीने की मेरे पास लंबी लिस्ट है, लेकिन जल्दी जल्दी आपको बता देता हूं। जब rahul gandhi ने बजट को लेकर सवाल खड़े किए और कहा कि बजट का हलवा बट रहा है लेकिन देश को हलवा मिल ही नहीं रहा है, इसको लेकर भी मैडम कंगना इतना उनको बात चुभ गई, इतनी नागवार ये बात गुजरी, तो वो कहती हैं राहुल जी के बारे में हम क्या कहें, उनकी किसी बात का ना कोई तुक है और ना कोई ढंग है, ना ही हमें उनकी कोई बात समझ आती है। चक्रव्यूह वाली बात, तमाम उदाहरण वो गिनाने लगी। यानी कि rahul gandhi अपने मुंह से एक शब्द कहें और उधर से bjp की तरफ से कंगना मैडम फ्रंट फुट पर आकर सीधे rahul gandhi पर हमला करना शुरू कर देती हैं। सीधे हमलों की एक लंबी चौड़ी बौछार, पूरे ऐसा लगता है जैसा मैं कई बार अपनी वीडियो में कह चुका हूं कि शायद bjp में सिर्फ गांधी परिवार को टारगेट करने के लिए किसी स्पेशल कमेटी का गठन होता है क्या। तो जिसके जवाब में काफ़ी लोगों ने तरह तरह की बातें कही। आपको याद होगा 4 अगस्त की ही बात है जब उन्होंने अपने सोशल मीडिया अकाउंट इंस्टाग्राम पर एक स्टोरी लगाई जिसमें rahul gandhi की फोटोशॉप फोटो थी, टोपी लगी थी, ईसाई का लॉकेट था, चंदन लगा था, इस तरह की फोटो उन्होंने ट्वीट अपने सोशल मीडिया अकाउंट इंस्टाग्राम पर स्टोरी लगाई थी। इसको लेकर भी उनकी काफ़ी किरकिरी हुई, आलोचना हुई और लोगों ने तरह तरह की बातें कही थी। लेकिन अब दूसरी खबर जिसका मैंने आपको बताया था कि rahul gandhi ने 10 दिन पहले, आपको याद होगा वो तारीख थी 2 अगस्त, जब वो wayanad के दौरे पर थे, जहां त्रासदी की मार झेल रहे थे लोग, 400 से ज़्यादा जहां वहां पर जान जा चुकी है, तब उन्होंने आधी रात को एक ट्वीट किया कि मेरी चक्रव्यूह वाली स्पीच शायद दो में से किसी एक को पसंद नहीं आई है, इसलिए ED के सूत्र कह रहे हैं, ED के अफसरों ने कुछ मुझे जानकारी दी है कि मेरे घर पर रेड हो सकती है, मैं बिस्किट चाय के साथ तैयार हूं। आपको याद होगा, ये rahul gandhi का ज़रा ट्वीट भी देख लीजिए, उन्होंने कहा था, आधी रात में ट्वीट किया था, जिसको लेकर फिर तमाम लोग मजाक उड़ा रहे थे, सवाल पूछ रहे थे, बोले थे rahul gandhi ने सही किया गलत किया, इस पर एक डिबेट छिड़ गई थी, बहस हुई थी। लेकिन अब ये मीडिया रिपोर्ट्स देख लीजिए जो आपको मैं दिखाने वाला हूं। एक खबर तमाम चैनलों पे छपी हुई है खबर। इसके अलावा कंगना को आपकी एक और बात बताऊंगा, जो मैं rahul gandhi वाली खबर बता दूं, शायद आप लोग इंतजार कर रहे होंगे कि कौन सी ऐसी खतरे की आशंका थी। तो खबर ये है कि अब ED की तैयारी है, भारत समाचार के सूत्र हो चाहे वो हिंदुस्तान टाइम्स की खबर हो, कई मीडिया चैनल्स ने, कई मीडिया रिपोर्ट सामने आई हैं कि ED अब rahul gandhi को जल्द नोटिस भेज सकती है। मीडिया रिपोर्ट्स अपने सूत्रों के हवाले से दावा कर रहे हैं कि rahul gandhi पर ED जल्द एक्शन ले सकती है, जल्द नोटिस भेज सकती है, नेशनल हेराल्ड मामले में फिर से पूछताछ हो सकती है, जो उनसे पहले भी कई घंटों तक, 40 घंटे बताए गए थे, 40 घंटे तक उनसे पूछताछ हुई थी, आपको याद होगा। यानी कि अब वो लोग क्या कहेंगे जो rahul gandhi को लेकर कह रहे थे कि रात में बेवजह की उन्होंने मीडिया और लाइमलाइट में रहने के लिए ऐसी बातें कही हैं, तो अब तो रिपोर्ट्स भी सामने आने लगी हैं। तो वहीं congress और तमाम लोग लिख रहे हैं कि जैसे ही अडानी का नाम आया तो मोदी जी घबरा गए और उन्होंने अब ED के जरिए इस मामले को rahul gandhi पर नोटिस भेजकर उनसे पूछताछ करके इस मामले को से बचने की कोशिश की। इस तरह की तमाम जो थ्योरी है वो कॉन्स्पिरेसी थ्योरी है, तमाम चल रही है, सोशल मीडिया इससे पटा पड़ा है। लेकिन आपको याद होगा जब मैं कंगना की बात कर रहा था तो एक बात आपसे ज़रूरी बताना भूल गया, जिससे आप अंदाज़ा लगाइए कि कंगना आखिर इतना क्यों, कैसे, कितना मोदी भक्ति में डूबी हुई हैं। तो वो आपको याद होगा कि एक निजी चैनल को इंटरव्यू देते वक्त 10 नवंबर 2021 को, यानी कि जब वो सांसद भी नहीं थी तब से ही वो किस तरीके से तैयारी कर रही थी, तो उन्होंने 10 नवंबर 2021 को कहा था कि भारत को असली आज़ादी 2014 में मिली जब नरेंद्र मोदी सरकार सत्ता में आई। 1947 में देश को जो स्वतंत्रता मिली थी वो भीख में मिली आज़ादी थी। ये बातें कही थी kangana ranaut ने कि जब से मोदी जी आए तब से ही देश आज़ाद हुआ है, इससे पहले तो भीख में मिली हुई थी जो आज़ादी थी। तो अब आप सोचिए कि मैडम की कितनी बड़ी तैयारी थी। इनसे पहले एक और मैडम थी स्मृति ईरानी, जरा उनका टोन, उनका बिहेवियर जरा एक छोटे से आपको एक बाइट, एक चंक सुनाना चाहूंगा, उससे लगाइए।
To demean the office of the President of India, apologize to the nation. माफी मांगो इस देश से, माफी मांगो सोनिया गांधी आदिवासियों से, माफी मांगो औरतों से, माफी मांगो गरीब से, माफी मांगो और शर्म करो।
तो अब आपने स्मृति ईरानी को सुन लिया, कंगना रनौत के लगातार जितने बयान हैं उनके उलझुल बयानबाजी है वो मैंने आपको बता दी, लेकिन अब आप दोनों में फर्क बताइएगा, या आपको भी अगर ऐसा लगता है कि कंगना भी स्मृति बना, बनने की जिद पकड़ चुकी हैं तभी इस तरह की बातें कर रही हैं, वो भी बताइएगा। इसके अलावा लेकिन एक फ़र्क आपको जरूर दिख जाएगा कि स्मृति गुस्से में तिल मिलाते हुए एग्रेशन में हमेशा हमलावर रहती थी, उल्टा सीधा जो बोलती थी, हालांकि अब वो ना सांसद है ना केंद्रीय मंत्री, लेकिन ये मैडम तो एक लंबे अरसे से स्मृति ईरानी बनने की तैयारी कर रही थी, लेकिन अब जैसे स्मृति ईरानी एक तरीके से सरकार से यानी कि मंत्रिमंडल से और ज-, जो राय अमेठी के लोग हैं उन्होंने भी नकार दिया, जब वो यहाँ से आउट हो गई हैं तो ये नई मैडम की एंट्री हो चुकी है, ऐसा लोग कह रहे हैं। तमाम तरह की बातें चल रही हैं और अब लोग ये कह रहे हैं कि bjp ने शायद अपनी यूनिवर्सिटी में कई अपने नेताओं को ऐसी ही कुछ पीएचडी देने की तैयारी कर दी है, तैयारी करती है, यानी कि इसके अलावा तैयारी दी जाती है, पढ़ाया जाता है कि किस तरीके से इस तरह की बातें करके सीधे गांधी परिवार को टारगेट किया जाए। लेकिन इस खबर पर आपकी राय क्या है वो हमें कमेंट बॉक्स में बताना बिल्कुल ना भूलें। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, नमस्कार।